सो हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Defence Point पर। और दोस्तों, हमारे आज के इस वीडियो से हम शुरू कर रहे हैं Coast Guard Navik और Yantrik Exam की तैयारी के लिए इंग्लिश। दोस्तों, इंग्लिश जो है वो आपको Navik Exam में और Yantrik Exam में 15 मार्क्स की पूछी जाती है। तो वीडियो जो है आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और स्पेशल होने वाला है, तो इसको कंटिन्यू और पूरा ज़रूर से देखिएगा, क्योंकि इसी टाइप के क्वेश्चंस जो है वो आपको एग्जाम में देखने को मिलने वाले हैं। तो साथ ही बोलना चाहूँगा कि चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि आप लोगों को हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो बिना किसी देरी के। तो फर्स्ट क्वेश्चन जो कि दिया गया है कि identify the segment that content a grammatical error, if there is a no error select no error. यानी कि यहाँ पे जो है आपको बोला जा सकता है कि स्पॉटिंग द एरर का एक क्वेश्चन दिया गया है और यहाँ पे आपको बताना है कि नीचे दिए गए सेंटेंस में कौन से पार्ट में एरर है, ठीक है। तो आपको ऑप्शंस में से उसको चूज़ करना है। तो सेंटेंस दिया गया है कि I wish I work hard than I did, ठीक है। तो I wish I have worked harder than I did. तो इसमें बताना है कि इसके कौन से सेक्शन में यानी कि कौन से ऑप्शंस में गलती है। तो देखिए ऑप्शन नंबर ए में आपको दिया गया है कि I have worked, ठीक है। तो इस वाक्य में यानी कि इस सेंटेंस में जो है I wish के बाद वाले जो सेंटेंस में पास्ट परफेक्ट टेंस का हम यूज़ करेंगे, ठीक है, क्योंकि I wish के बाद में जो है मॉडल वर्ब्स का यूज़ नहीं होता है, ठीक है, इसलिए जो है वुड का यूज़ इनकरेक्ट माना जाएगा। तो इस प्रकार से इसका करेक्ट सेंटेंस का प्रोनाउंसिएशन कुछ इस प्रकार से होगा कि I wish I had work harder than I did, यानी कि यहाँ पे जो है हैव की जगह पे हैड आएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से जो है ये करेक्ट हो जाएगा। तो I hope कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अब देखिएगा दोस्तों क्वेश्चन नंबर दो, यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया है कि select the most appropriate antonym of the given word, यानी कि यहाँ पे जो है आपको एंटोनियम बताना है। और आपको Navik Exam में जो है दो से तीन मार्क्स के सिनोनियम और एंटोनियम देखने को मिलते हैं और कभी-कभी जो है ये चार से पाँच मार्क्स के भी पूछे जाते हैं, तो इनको थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा। तो यहाँ पे जो है आपको एक वर्ड दिया गया है एडोर्न, ठीक है। तो एडोर्न के लिए जो है आपको एक एंटोनियम बताना है। तो ऑप्शंस दिए गए हैं शुबेड, डिसफिगर, इनरिच और ग्रेस। तो यहाँ पे जो है सबसे पहले देखिए एडोर्न का मतलब क्या होता है। तो एडोर्न का मतलब होता है कि एक किसी चीज़ को सजाना या फिर मतलब उसको सुशोभित करना या सजावट करना बोल सकते हैं हम, ठीक है। और इसी प्रकार से सजाना का मतलब क्या हो जाएगा, तो इसका एंटोनियम बताना है, ठीक है, यानी कि इसका विलोम शब्द बताना है। तो देखिए ऑप्शन नंबर बी में आपको दिया गया है डिसफिगर, ठीक है। तो जिस प्रकार एडोर्न का मतलब होता है सजाना, सुशोभित करना, उसी प्रकार से डिसफिगर का मतलब हो जाएगा बदसूरत बनाना या फिर जो है हम बोल सकते हैं एक तरीके से खराब बनाना, ठीक है।
तो इस प्रकार से इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए बाकी के मीनिंग्स को भी हम जान लेते हैं ऑप्शंस के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए में जो सुबेट दिया गया है इसका मतलब हो जाएगा वश में करना या फिर किसी चीज़ को जीत लेना, ठीक है। और इनरिच का मतलब होता है समृद्ध बनाना, ठीक है, समृद्ध बनाना या फिर रिच बनाना, धनी बनाना बोल सकते हो आप, ठीक है। और ग्रेस का मतलब होता है कृपा करना, दया करना या फिर किसी के ऊपर अनुग्रहित होना। तो I hope आप लोगों को ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया। तो अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर तीन, और यहाँ पे आपको क्वेश्चन दिया गया है कि select the most appropriate antonym for the given word. तो यहाँ पे आपको एक वर्ड दिया गया है रिप्रीमेंड, तो इसके लिए जो है आपको एक एंटोनियम चूज़ करना है। तो ऑप्शंस दिए गए हैं रिब्यूक, रिवॉर्ड, रिप्रूफ या फिर रिडम। तो इसमें से जो है इसका एंटोनियम क्या होगा? तो देखिए कि रिप्रीमेंड, रिब्यूक और रिप्रूफ इन तीनों का मतलब होता है डांटना, फटकारना या फिर धिक्कारना, ठीक है, ये हम बोल सकते हैं। और रिडम जो वर्ड आपको दिया गया है ऑप्शन नंबर डी में, इसका मतलब होता है छोड़ना या फिर जो है मुक्त कर देना, ये हम बोल सकते हैं। जबकि क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग पूछा गया है कि रिप्रीमेंड का एंटोनियम क्या होगा, तो मैंने जैसे कि आपको बताया कि रिप्रीमेंड का मतलब होता है डांटना, फटकारना, उसी प्रकार से जो है यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी में जो दिया गया है रिवॉर्ड, ठीक है, रिवॉर्ड का मतलब हो जाएगा किसी को सम्मानित करना या फिर इनाम देना, ठीक है, तो ये जो है इसके लिए सही एंटोनियम हो जाएगा। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अब देखिए एक चीज़ और बता दूं आप लोगों को साथ ही कि आप लोग जो है मुझे Indian Coast Guard Navik और Yantrik Exam की तैयारी के लिए Unacademy के ऊपर भी फॉलो कर सकते हो। तो दोस्तों इसके लिए जो है आपको सिंपली प्ले स्टोर के ऊपर जाना है और Unacademy लर्नर ऐप को इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद में जो है दोस्तों आपको वहाँ पर बेसिक सी इन्फॉर्मेशन फिलअप करके डिफेंस की कैटेगरी में एयरफोर्स, नेवी और कोस्ट गार्ड को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में आप लोगों को स्क्रीन पे मेरा यूज़र नेम दिख रहा होगा, इससे जो है आप लोग सर्च कर सकते हो। इसके अलावा आपको मेरी प्रोफाइल की लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दी गई है। तो दोस्तों मेक श्योर कि आप लोग जो है मुझे यहाँ पे फॉलो ज़रूर से कर लें, जिससे कि आप लोगों को मेरी आने वाली सारी फ्री क्लासेस के नोटिफिकेशन मिलते रहें और सभी अपडेट्स जो है आप लोगों को मिलते रहें। तो इसके लिए जो है फॉलो ज़रूर से कर लीजिएगा। और साथ ही अगर आप लोग कोई भी क्लास को अनलॉक करते हो या फिर कोई भी प्लस कोर्स को अनलॉक करना चाहते हो तो आप लोग जो है हमारा Refferal Code DPYT10 इसको यूज़ कर सकते हो, जिससे कि आप लोगों को इस कोर्स में या फिर उस क्लास में जो है टेन परसेंट का ऑफ भी देखने को मिल जाएगा, ठीक है। अब देखिएगा दोस्तों क्वेश्चन नंबर चार, यहाँ आपको क्वेश्चन दिया गया है जिसमें कि आपको एक गिवन वर्ड के लिए सिनोनियम चूज़ करना है और आपको वर्ड दिया गया है बिगुल, ठीक है। तो बिगुल वर्ड के लिए जो है आपको यहाँ पर सिनोनियम चूज़ करना है। तो देखिएगा कि बिगुल का मतलब क्या होता है, सबसे पहले आपको ये समझना है, ठीक है। तो बिगुल का मतलब हो जाएगा किसी को छलना या फिर ठगना, ठीक है। तो ठगना आप सब समझते होंगे, तो बिगुल का मतलब हो जाएगा किसी को ठगना, ठीक है। और उसी प्रकार से आपको सिनोनियम बताना है, यानी कि एक तरीके से समानार्थी शब्द बताना है। तो यहाँ पर देखिए आपको ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है डिसीव, ठीक है। ये जो डिसीव होता है इसका भी मीनिंग होता है किसी को मोहना या फिर बहकाना या फिर जो है धोखा देना, ठीक है, जो कि मतलब इसके मिलते जुलते वर्ड्स हैं या फिर सेम मीनिंग्स है। तो इस प्रकार से इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर डी।
अब देखिए दूसरे वर्ड्स के भी मैं आपको मीनिंग बता देता हूँ। तो हैशन का मतलब होता है जल्दी करना या फिर शीघ्रता से करना, और रिपल्स जो होता है, रिपल्स का मतलब होता है आपके किसी को खदेड़ देना या फिर हटाना, ठीक है। अब देखिएगा दोस्तों क्वेश्चन नंबर पाँच, यहाँ पे आपको क्वेश्चन दिया गया है कि select the most appropriate option to fill in the blank. तो यानी कि आपको जो है यहाँ पर इस सेंटेंस को कंप्लीट करना है, फिल इन द ब्लैंक का जो है आपको यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया है। और इस बार Navik Exam में देखा था कि भाई चार से पाँच मार्क्स के जो है यहाँ पर पूछे जा रहे थे फिल इन द ब्लैंक, और साथ ही जो है तीन से चार मार्क्स के पूछे जा रहे थे यहाँ पर सिनोनियम और एंटोनियम। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो देखिएगा कि आपको सेंटेंस दिया गया है कि he had hardly gone a few kilometres dash his car broke down, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि कौन सा ऑप्शन सही से आएगा, तो when, where, that और then, तो इसमें से आपको चूज़ करना है। तो देखिए कि इस सेंटेंस में जो है ब्लैंक स्थान पे जो है यानी कि फिल इन द ब्लैंक में व्हेन जो है ये सही रहेगा, व्हेन जो है ये इसके लिए सही होगा, क्योंकि हार्डली जो वर्ड दिया गया है यहाँ पर सेंटेंस में, या फिर स्केरली जो होता है या फिर बेरली जो होता है, इन पेयर के साथ में जो कंजक्शन वेन होता है उसका प्रयोग किया जाता है, ठीक है। क्या कहा मैंने कि हार्डली, स्केरली और बेरली, इनके साथ में जो है पेयर के रूप में कंजक्शन जो होगा वो वेन को यूज़ में लिया जाता है, ठीक है। जबकि देन का प्रयोग जो है वो नो सुनर के साथ में किया जाता है। तो इस प्रकार से इसके लिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए व्हेन। अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर छः, यहाँ आपको क्वेश्चन दिया गया है कि select the most appropriate option to fill in the blank. तो यहाँ पे आपको सेंटेंस दिया गया है कि the fabric is dash through cheaper than other fabrics. तो ऑप्शंस हैं कि as good as, more good, as good या फिर सो गुड एज। तो देखिए इस सेंटेंस में जो है फिल इन द ब्लैंक में एज गुड एज आएगा, ठीक है। एज गुड एज इसलिए आएगा क्योंकि बाकी सभी जो ऑप्शंस हैं उसमें ग्रामर मिस्टेक है, ठीक है। जो ऑप्शन बी है उसमें देखो मोर गुड दिया हुआ है, ठीक है। तो मोर गुड जो है वो कंपेरेटिव और पॉजिटिव डिग्री है, ठीक है। तो ये दोनों एक साथ तो आ नहीं सकते। ठीक उसी प्रकार ऑप्शन सी में देखिए कि एज गुड, ठीक है। तो एज गुड जो है इसमें क्या है कि एज पॉजिटिव डिग्री में होता है, ठीक है। तो इस प्रकार से ये भी नहीं आ सकता। और ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है सो गुड एज, तो नेगेटिव सेंटेंस में जो है सही माना जाता है ये, लेकिन इस प्रकार में नहीं माना जाएगा। तो यहाँ पे जो है सबसे बेटर होगा ऑप्शन नंबर ए। तो इस प्रकार से इसका राइट प्रोनाउंसिएशन होगा कि this fabric is as good as through cheaper than other fabrics, ठीक है। अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेवन, यहाँ पे आपको क्वेश्चन दिया गया है। तो यहाँ पर जो है आपको ईडियम बताना है, ठीक है, कि select the most appropriate meaning of the given idiom. तो आपको एक ईडियम दिया गया है ए डार्क हॉर्स, तो ए डार्क हॉर्स ईडियम का मीनिंग क्या होगा तो ये आपको बताना है, ठीक है। तो ए डार्क हॉर्स का मतलब एक तरीके से हो जाएगा एक अज्ञात प्रतिभा, ठीक है। तो एक अज्ञात प्रतिभा का सही मीनिंग जो है इसके लिए क्या यूज़ लिया जाएगा, तो देखिए ऑप्शन नंबर बी में हो जाएगा कि एन अननोन जीनियस, ठीक है, यानी कि जिसकी खूबी हम लोग जानते नहीं हो या फिर जो हमसे अज्ञात हो, ठीक है, तो उसके लिए जो ऑप्शन बी में दिया गया है एज अननोन जीनियस, यानी ठीक है, तो इस प्रकार से इसका सही आंसर हो जाएगा एन। तो अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर एट, यहाँ पे आपको क्वेश्चन दिया गया है कि select the most appropriate option to fill in the blank. तो यहाँ पे आपको सेंटेंस दिया गया है कि plenty of information about the flora and fauna of India dash available in the book. तो ऑप्शंस हैं आर, इज, ये हैज़ या फिर वर। तो इसमें से क्या सही हो जाएगा, तो देखिए इस सेंटेंस के अकॉर्डिंग यहाँ पे जो फिल इन द ब्लैंक है इसमें इज आएगा, ठीक है। इज़ क्यों आएगा, तो देखिए इज़ इसलिए आएगा क्योंकि इसका जो सब्जेक्ट है प्लेंटी ऑफ इंफॉर्मेशन जो कि सिंगुलर है, ठीक है, तो आर और वर जो है वो प्लूरल सब्जेक्ट को लेते हैं, तो इसलिए ये तो आ नहीं सकते, इसलिए जो है ये इनकरेक्ट हो जाएगा। जबकि हैज़ के साथ में जो है वी थ्री यानी कि थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब आती है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है इस प्रकार से इसका सही प्रोनाउंसिएशन हो जाएगा कि plenty of information about the flora and fauna of India is available in the book. तो राइट आंसर होगा option number B. I hope कि आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। अब देखिएगा दोस्तों क्वेश्चन नंबर नाइन, मैं आपको बता दूं कि ये जो है एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चंस हैं और आप लोगों को भी पता होगा अगर आपने एग्जाम दिया है तो, और इसी टाइप के क्वेश्चन जो है आपके Navik और Yantrik Exam में पूछे भी जाते हैं। तो यहाँ पे जो है आपको बताना है कि select the most appropriate meaning of the given idiom. तो यहाँ पे आपको जो है इस ईडियम के लिए सही मीनिंग बताना है कि कौन सा सही रहेगा। तो आपको ईडियम दिया गया है कि ऑफ द फर्स्ट वाटर, ठीक है। तो of the first water mean होता है कि एक तरीके से अच्छी क्वालिटी या फिर जो है उत्तम क्वालिटी, ठीक है, यानी कि बेस्ट क्वालिटी जो है आप इसको बोल सकते हो। तो देखिए यहाँ पर आपको ऑप्शंस दिए गए हैं of ancient origin, of favourable opinion, of no significance या फिर option number D of the best quality. तो जैसा कि मैंने आपको ईडियम का मतलब बताया उसी के अकॉर्डिंग जो है यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी में भी दिया गया है। तो ये जो है इसके लिए सही आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर डी। देखिए दोस्तों ईडियम और फ्रेज के जो क्वेश्चन होते हैं उनको आप बड़ी आसानी से कर सकते हो अगर आपको जो है ईडियम का मतलब पता हो, ठीक है, क्योंकि बाकी जो है आपको उसका आंसर ऑप्शंस को देख करके आप इजीली बता सकते हो। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। और मैं आगे से ट्राई करूंगा कि आपका जो है हर एक चीज़ टॉपिक वाइज क्लियर कराऊं, जिससे कि आप लोगों को भी आसानी हो और मुझे भी थोड़ी सी जो है आसानी हो। लेकिन ये जो प्रैक्टिस सेट है ये मैं आप लोगों को दिखाने के लिए बना रहा हूँ कि भाई कैसे जो है किस टाइप से एग्जाम में आपको क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पे जो है आपको पूरे पंद्रह मार्क्स की इंग्लिश एग्जाम में पूछी जाती है, तो यहाँ पर भी जो है मैंने आपको पंद्रह क्वेश्चन दिखाने की कोशिश की है।
अब देखिएगा दोस्तों क्वेश्चन नंबर 10, यहाँ पे आपको क्वेश्चन दिया गया है कि select the most appropriate option to fill in the blank. तो आपको सेंटेंस दिया गया है कि this is the reason dash I don't attend parties. तो ऑप्शंस हैं बिकॉज, सिंस, सो या फिर वाई। तो देखिए कि ब्लैंक जो स्पेस है उसकी जगह पे कंजंक्शन जो आएगा वो वाई होगा, ठीक है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाई, ठीक है, क्योंकि वाई के पहले जो है रीजन वर्ड आकर के उसको सबॉर्डिनेटिंग कंजंक्शन ऑफ रीजन की डिमांड करता है, ठीक है। क्या बोला मैंने कि वाई के पहले जो है रीजन वर्ड आकर के उसको सबॉर्डिनेटिंग कंजंक्शन ऑफ रीजन की डिमांड करता है, इसलिए यहाँ पर जो है वाई आएगा, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाई। तो सेंटेंस हो जाएगा कि this is the reason why I don't attend parties. अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 11, यहाँ पे जो है आपको क्वेश्चन दिया गया है कि he quarrelled with the his boss dash of the consequences, ठीक है। तो he quarrelled with his boss dash of the consequences. तो इसमें आपको बताना है कि यहाँ पे जो है कौन सा कौन सा जो है ऑप्शन सही होगा और फिल इन द ब्लैंक की जगह पे आएगा। ऑप्शंस हैं वेरी, कॉन्फिडेंट, डिवॉइड या फिर हिडल। तो देखिए इस सेंटेंस में जो है he quarrelled with his boss dash of the consequences, यानी कि मतलब क्या हो गया, तो वह लड़ा अपने मालिक से डैश अपने परिणाम से, ठीक है। तो ये हम बोल सकते हैं। तो यहाँ पर जो है इसमें आएगा ऑप्शन नंबर डी हिडल्स, ठीक है। तो हिडल्स मतलब क्या हो जाएगा कि बेपरवाह होकर के वो लड़ा, ठीक है, यानी कि बेपरवाह होकर के वो लड़ा था अपने मालिक से बिना किसी परिणाम को सोचे हुए, ठीक है। तो इस तरीके से इसका प्रोनाउंसिएशन सही से हो जाएगा। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 12, यहाँ पे आपको क्वेश्चन दिया गया है कि some verbs need a dash to convey the full meaning. Options हैं कि कॉम्प्लीमेंट, कंपोनेंट, कॉम्प्लीमेंट्री या फिर कॉम्प्लेंट। तो अब देखिए यहाँ पर क्या आएगा, तो इस सेंटेंस में जो है तो इसके अकॉर्डिंग क्या बोला जा रहा है कि कुछ क्रियाएँ जो होती है, हिंदी में वर्ब्स को हम लोग क्रिया बोलते हैं, तो कुछ क्रियाओं को आवश्यकता होती है एक, ठीक है। तो किस चीज़ की आवश्यकता होती है अपना अर्थ बताने के लिए वर्ब को, तो यहाँ पर जो है आपके लिए सही आंसर क्या होगा, तो ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है कॉम्प्लीमेंट, ठीक है। कॉम्प्लीमेंट मतलब हो जाएगा पूरक, ठीक है, यानी कि कुछ वर्ब्स को नीड होती है उनकी पूरक को बताने की, ठीक है, यानी कि अर्थ को बताने के लिए जो है पूरक की जरूरत होती है। तो यहाँ पे सही हो जाएगा कि some verbs need a dash की जगह पे आएगा आपका complement to convey the full meaning, ठीक है। तो अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 13, और यहाँ पे आपको सेंटेंस दिया गया है कि his profession is teaching but his dash is photography. तो यहाँ पे आपको बताना है कि इन ऑप्शंस में से क्या आएगा, तो वोकेटिव, अवोकेशन, वोकेशन या फिर वेकेशन। तो इसमें से क्या आएगा, तो देखिए यहाँ पर जो ऑप्शन नंबर बी दिया गया है अवोकेशन, ये इसके लिए एकदम सही है, परफेक्ट है, क्योंकि इसके तरीके से मतलब हो जाएगा एक तरीके से व्यवसाय या फिर उप व्यवसाय हम बोलेंगे इसको, ठीक है, या फिर पेशा जो होता है, काम करने वाला पेशा, वो होगा यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पे सही जो है, क्योंकि टीचिंग जो है ये इसका प्रोफेशन है, ठीक है, बट हिज फोटोग्राफी जो है ये क्या हो जाएगी, अवोकेशन हो जाएगी। तो यहाँ पे इस प्रकार से इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
अब देखिएगा दोस्तों क्वेश्चन नंबर 14, यहाँ आपको क्वेश्चन दिया गया है कि यहाँ पे आपको एंटोनियम बताना है एक वर्ड के लिए और आपको वर्ड दिया गया है कॉम्प्ली। तो कॉम्प्ली वर्ड के लिए जो है आपको बताना है कि यहाँ पे जो है कौन सा एंटोनियम आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों कि कॉम्प्ली के लिए क्या बोल सकते हैं हम, तो कॉम्प्ली मतलब कि पालन करना, किसी चीज़ की आज्ञा को मानना, ये जो है ये हो जाएगा। तो इसी प्रकार से आपको एंटोनियम बताना है, सिनोनियम नहीं, ठीक है, यानी कि विलोम शब्द आपको बताना है। तो यहाँ पर जो देखिए ऑप्शन नंबर डी में आपको दिया गया है अपोज, ठीक है। तो अपोज जो है ये इसके लिए सही हो जाएगा क्योंकि हम जानते हैं कि कॉम्प्ली मतलब होता है कि आज्ञा की पालना करना या फिर किसी चीज़ को बात मानना, ठीक है। तो अपोज जो होता है इसका मतलब होता है किसी चीज़ की अवज्ञा करना या फिर बात को ना मानना, ये हम बोल सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से करेक्ट हो जाता है ऑप्शन नंबर डी। चलिए बाकी के ऑप्शंस के मीनिंग को जान लेते हैं। तो डिफर आपको दिया हुआ है, तो डिफर मतलब होता है किसी चीज़ को अलग रखना या फिर टाल देना, तो ये हम बोल सकते हैं, ठीक है। और एडेर जो है, ये एडेर का मतलब होता है पालन करना, ठीक है, पालन करना या फिर अनुसरण करना हम ये बोल सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। तो दोस्तों अब एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए है और इसका राइट आंसर क्या होगा आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। तो जैसा कि हर वीडियो में हमारे लिए जो है एक क्वेश्चन फॉर यू सीरीज़ में होता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है आपको एक दिया गया है कि select the most appropriate meaning of the given idiom. तो आपको जो है इस ईडियम का सही मतलब बताना है कि इन ऑप्शंस के अकॉर्डिंग जो है क्या इसका मतलब हो जाएगा। तो आपको एक ईडियम दिया गया है कि to read between the lines. तो ऑप्शंस हैं कि to understand the implied meaning, option B to completely misunderstand the meaning, option C to critically analysis a piece of writing, या फिर option number D to read with great difficulty. तो इसमें से इसका सही ऑप्शन कौन सा होगा या फिर सही आंसर कौन सा होगा आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। और साथ ही उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा और कुछ नया सीखने को भी मिला होगा। तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद एवरीवन।